तो जी जब भी आप कोई nai gaadi lene jate hain तो आपके साथ में एक प्रॉब्लम बहुत सी बार आपने नोटिस करी होगी कि जो भी गाड़ी आपने पसंद करी है उसकी आप सबसे पहले रिव्यू देखते हैं, website पे उसके बारे में जानकारी लेते हैं कैसी क्या गाड़ी है, और यहाँ पे आप ये भी देखते हैं कि भाई वो गाड़ी कितनी माइलेज दे रही है, क्योंकि हमारे इंडियन कल्चर में सबसे पहले प्राइस देखते हैं, उसके बाद में वो गाड़ी कितनी माइलेज दे रही है ये देखना बहुत ही ज़रूरी होता है। क्योंकि सीधी सी बात है, गाड़ी कितनी भी सस्ती या महंगी ले ली जाए पर अगर वो गाड़ी सही से माइलेज नहीं दे पा रही है तो आपके लिए वो गाड़ी प्रैक्टिकल शायद कभी नहीं हो सकती। तो यहाँ पे आपको ये प्रॉब्लम बहुत सी बार देखने को मिलती होगी कि जो website पे या फिर जो भी किसी कंपनी की वीडियो में आपको कहीं ना कहीं एक माइलेज के बारे में बताया जा रहा है कि मान लीजिए आपकी गाड़ी जो भी है 25 किलोमीटर की माइलेज देगी, ऐसा वो लोग क्लेम कर रहे हैं, और जब आप उस गाड़ी को रियल वर्ल्ड में लेके आते हैं तब वो गाड़ी तकरीबन 18 या 20 के आसपास ही माइलेज देती है, यानी तकरीबन उसकी 25% तक माइलेज गिरी हुई आपको महसूस होती है। तो ऐसे में क्या कंपनी आपके साथ धोखा करती है कि ऐसा क्या होता है आपके साथ कि भाई जो वो अपनी website पे बता रहे हैं कि हमारी गाड़ी इतनी माइलेज देगी और वही गाड़ी आपके घर पे आने के बाद में जब आप चला रहे हैं तो आपको बहुत ही गंदी माइलेज दे रही है। तो इन सारी चीज़ों के बीच में क्या होता है, क्यों ऐसा होता है, वो सारी बातें आज आप इस vedio में जान पाएंगे। तो प्लीज़ इस vedio पे आखिरी तक बने रहना, और अगर आप नए मेरे इस vedio पे तो प्लीज़ अगर आपको जानकारी अच्छी लगती है तो vedio को लाइक करके और चैनल को subsribe जरूर करना। तो जी आते हैं अपने मुद्दे की बात पे। देखिए यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि किसी भी कंपनी की आप कोई भी गाड़ी लेने जा रहे हैं, अगर उसके बारे में आप किसी website पे देख रहे हैं तो वहाँ पे जो भी माइलेज आपको दिखाई जा रही है, मान लीजिए कि आप कोई एक गाड़ी लेने जा रहे हैं, उसके बारे में अगर वहाँ पे माइलेज लिख रखी है तकरीबन 25 से 26 किलोमीटर पर लीटर के हिसाब से, यहाँ पे ये चीज़ आपको देखना पड़ेगा, उस माइलेज के आगे या पीछे आपको कहीं ना कहीं arai क्लेम्ड माइलेज दिखी मिलेगी, यानी कि वो माइलेज जो वहाँ पे लिख रखी है वो डायरेक्ट कोई भी मैन्युफैक्चरर आपको डायरेक्टली नहीं बताता है, वो माइलेज एक arai द्वारा अप्रूव करी जाती है। सवाल यहाँ पे ये आता है कि कोई भी कंपनी क्यों अपनी गाड़ी को टेस्ट करके अपनी माइलेज नहीं बताती, क्यों यहाँ पे arai को बीच में आना पड़ता है। तो यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बता दूं, अगर हर कंपनी अपनी अपनी माइलेज टेस्ट करके मार्केट में निकालने लगे तो भाई वो अपनी एक अलग से ही मार्केट बनाएंगी, अलग से ही अपनी माइलेज लिख रखेंगी। अब आप मान के चलिए आप ही किसी चीज़ को बना रहे हैं, अगर आपको ठेका दिया जाता है उसी चीज़ के गुणगान गाने का तो आप तो अच्छा ही बोलने वाले, यहाँ पे आप क्यों ही बुरा बोलेंगे उसके लिए। तो ऐसा ना हो, इसके लिए हमारे देश में एक संस्था है जो कि arai नाम की है और वो यही काम करती है, जो गाड़ियों के बारे में कोई भी रिसर्च होती है वो हमारे देश में उसे रेगुलेट करती है। यही गवर्नमेंट बॉडी जितनी भी गाड़ियां बनती हैं उन सबकी माइलेज टेस्ट करती है और वो अपनी तरफ से सर्टिफिकेट देती है कि आप अपनी गाड़ी का इतना क्लेम माइलेज बता सकते हैं, और कंपनियां भी उसी हिसाब से माइलेज आपको बता सकती हैं। तो जी अब एक बात ये भी आती है कि arai इतनी ज़्यादा माइलेज क्यों बता देता है। यहाँ पे arai को भी इतना पता होना चाहिए कि भाई वो जिस गाड़ी की माइलेज टेस्ट कर रहे हैं उसकी रियल वर्ल्ड में क्या माइलेज होगी। ठीक है, यहाँ पे आपको एक चीज़ देखनी पड़ेगी कि जिस तरह से आप रोड पर अपनी गाड़ी चला रहे हैं उस तरह से कोई भी कंपनी अपनी गाड़ी को माइलेज के लिए टेस्ट कभी नहीं करवाती है। माइलेज टेस्ट करने का हर गाड़ी का एक सिंपल प्रोसेस होता है।
एक लैब के अंदर मेटल व्हील्स और रोलर के ऊपर उस गाड़ी को घुमाया जाता है और तकरीबन उस गाड़ी को काफ़ी देर तक चलाया जाता है और उसके बाद में उस माइलेज को प्रोसेस करी जाती है। और मैं आपको यह चीज़ और बता दूं कि जब भी वहाँ पे इस गाड़ी को चलाया जा रहा है तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा 30 से 31 किलोमीटर पर घंटे के हिसाब से चलाया जाता है। अब आप एक चीज़ को समझ के देखिए, जो वो माइलेज निकल के आई है वो 30 से 31 किलोमीटर पर घंटे के हिसाब से आई है। हम अपनी गाड़ी को रोड पे लेकर निकलते हैं तब हमारी मिनिमम स्पीड होती है 40 से 50 के आसपास। वो बात अलग है किसी सोसाइटी की रोड पे चल रहे हैं तो शायद 20-25 की हो सकती है, पर हम जब भी गाड़ी चलाते हैं तो 80, 100, 120 वो नॉर्मल होती है हमारे लिए। भी गाड़ियों को टेस्ट इस तरह से किया जाता है तो उसमें सिंगल एक बंदा बैठा होता है, एक ड्राइवर उसमें बैठा है, आराम से गाड़ी चल रही है और अपना रिजल्ट दे रही है। पर आप जब भी अपनी गाड़ी को चलाते हैं, क्या हर समय आप अकेले होते हैं? हो सकता है आप ज़्यादातर समय अकेले हों, पर ऐसा भी हो सकता है कि भाई आपकी गाड़ी में आपके साथ 2-3 बंदे और हों। तो जैसे जैसे गाड़ी पे वेट बढ़ता है वैसे वैसे उस गाड़ी की एवरेज भी घटती है। नहीं जैसे कोई गाड़ी को लैब में टेस्ट किया जा रहा है तो भाई उस समय उसको मूवमेंट में नहीं है, वो गाड़ी वहीं खड़ी है, वो गाड़ी अपनी स्टेशनरी पोजीशन में खड़ी है, केवल उसकी इंजन चल रहा है, आरपीएम बढ़ रहा है और गाड़ी के व्हील्स घूम रहे हैं। अब ऐसे में गाड़ी को सामने से आने वाली हवा उसका घर्षण नहीं लग रहा है, यानी एयर ड्रैग उस गाड़ी को बिल्कुल नहीं लग रहा है। और जब भी रोड पे गाड़ी चल रही है, सामने से जो भी गाड़ियों में हवा लगती है उससे एयर ड्रैग पैदा होता है और जो भी ड्रैग बनता है उससे भी गाड़ी की स्पीड बहुत कम होती है और जो भी ये ड्रैग पैदा होता है उससे भी गाड़ी के इंजन पे काफ़ी ज़्यादा असर पड़ता है। और जितना ज़्यादा गाड़ी के इंजन पे दबाव पड़ेगा उतना ज़्यादा वो पेट्रोल या डीजल जिस भी फ्यूल में आप गाड़ी चला रहे हैं वो तो खाएगी और बदले में आपको माइलेज बहुत कम देगी। तो जी इन सब के बाद में यहाँ पे एक सवाल ये भी हो सकता है कि जो गाड़ी लैब में टेस्ट करी जाती है माइलेज के लिए, तो भाई वो गाड़ियों को रोड पे ला के क्यों नहीं टेस्ट किया जा सकता, क्यों उसमें 2-3 बंदे बिठा के टेस्ट नहीं किए जा सकते? जिस तरह से हम रोड पे चला रहे हैं इस तरह से वो भी कंपनियां अपनी गाड़ी को रोड पे चला के माइलेज टेस्ट कर सकती है ना। तो ये सारी चीज़ों को जानते हुए क्यों वो लोग रोड पे टेस्ट नहीं करते, तो उसका सीधा सा मैं एक आपको एग्जाम्पल बता दूं। यहाँ पे एक चीज़ आपको ये समझनी पड़ेगी कि जो भी इंसान गाड़ी को जब भी टेस्ट कर रहा होता है तब वहाँ पे एक सिंपल सिनेरियो होता है, एक ही तरह की वहाँ पे रोड कंडीशंस बनाई जाती हैं और एक ही तरह की वहाँ पे स्पीड बनाई जाती है। और जब वो गाड़ी रियल वर्ल्ड में आएगी वो हर अलग अलग इंसान पे जाएगी, हर इंसान का ड्राइविंग पैटर्न अलग होता है। हमारे देश में हर रोड अलग होती है, कोई खड्डे वाली हो सकती है, कोई प्लेन हो सकती है। तो यहाँ पे सेम सिनेरियो एक लैब के अंदर रखना वो इम्पॉसिबल होता है। और अगर यहाँ पे लैब में टेस्ट ना करते हुए ऐसे ही खुली सड़कों पे अगर टेस्ट करा जाए तब ये रिजल्ट और भी ज़्यादा मैनिपुलेट हो सकते हैं। यहाँ पे आप मान के चलिए कि एक कंपनी के पास में अगर 10 गाड़ियाँ हैं जो माइलेज को टेस्ट करानी है, तो वो दसों गाड़ियों के लिए उसको सेम सिनेरियो मिलेगा, उसको सेम एटमॉस्फेयर मिलेगा और सेम स्पीड मिलेगी। कुल मिला के जितनी भी चीज़ें हर गाड़ी को टेस्ट करने के लिए लगेंगी वो सब में सेम लगेंगी। पर यहाँ पे ये चीज़ देखिए कि अगर उन सारी गाड़ियों को रोड पे चलाया जाएगा तो हो सकता है एक ही टाइम पे उस गाड़ियों में अलग अलग स्पीड आए और अलग अलग माइलेज का रेशियो भी निकले। तो ये छोटी सी थी, पर कैसी लगी जानकारी कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताना और ऐसे ही वीडियोस के लिए मेरे चैनल पे बनी रहिए और इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।